हेलो मेरे के ड्रामा चिंगूस, आज मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ Wedding Impossible के एपिसोड नंबर 7 को। लास्ट एपिसोड में हमने देखा जिहान आजुंग को कहता है कि तुम मेरे भाई के साथ खुश रहना और वहाँ से चला जाता है। दिखाते हैं नेक्स्ट डे आजुंग आई होती है मिलने उनताक से और उससे कहती है कि जिहान कहाँ है और वो कैसा है और वो कैसा बिहेव कर रहा है। तक कहता है कि तुम्हें अपनी भाभी मानने के बाद अब वो काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा है। उसने सोच लिया है कि अब उसे तुम्हारे बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी ओर दिखाते हैं जिहान आया होता है चेवोन से मिलने, तो जिहान कहता है मुझे तुम्हारा जवाब उस दिन दे देना चाहिए था। तो चेवोन कहती है तुम्हारा क्या जवाब है? तो जिहान कहता है कि मैं और मेहनत करूँगा ताकि सब कुछ सही हो जाए। तभी चेवोन कहती है कि अच्छा तो तुम मुझे फंसा के रखना चाहते हो। तभी जिहान कहता है कि ऐसा नहीं है। तो चेवोन कहती है ठीक है तुम अपना काम करो और मैं समझूंगी कि मैं तुम्हें डेट कर रही हूँ। नेक्स्ट डे दिखाते हैं कि आजुंग के बारे में जानने के लिए रिपोर्टर्स इधर उधर उसके घर के आसपास घूम रहे होते हैं और ये जानकर उसके घर वाले फटाफट से अंदर घुस जाते हैं और आजुंग को भी अंदर छुपा लेते हैं। देर बाद दिखाते हैं कि आजुंग अपना सामान लेके जा रही होती है दोहान के घर शिफ्ट होने के लिए। वहीं दूसरी ओर ग्रैंडपा डांट रहे होते हैं मिनवुंग और उसकी वाइफ को और कहते हैं कि तुम अपने आप को हमारी फैमिली कहते हो, तुम आजुंग के बारे में रिपोर्टर को कैसे बता सकते हो, तुम लोगों ने ऐसा क्यों किया? और सच बताऊं तो मेरा बिल्कुल भी इरादा नहीं है तुम दोनों को अपनी कंपनी देने का, तो तुम इस बारे में बिल्कुल भूल जाओ। बाद में मिनवुंग सियोंगा को डांटता है और कहता है कि ये सब तुमने किया है ना, और तुमने अपना किया कराया मेरे सर में थोप दिया, ऐसा क्यों किया? तो सियोंगा कहती है क्यों, मैं एक बार ऐसा नहीं कर सकती क्या? तुमने भी तो अपने ड्रंक ड्राइव का केस मेरे ऊपर थोप दिया था। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था सिर्फ दोहान से निपटने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें दोहान और जिहान दोनों को निपटाना होगा और ये सब अब मैं खुद ही कर लूँगी। और फिर वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी ओर दिखाते हैं कि आजुंग सामान लेके आ जाती है दोहान के घर में। थोड़ी देर बाद जिहान भी ऑफिस से घर आता है और उसे लगता है कि घर में कोई भी नहीं है, तो फिर वो नहाने के लिए चला जाता है और फिर शर्टलेस वो अपने बाथरूम से बाहर आता है तो उसे कुछ गिरने की आवाज़ आती है और वो सामने देखता है तो वहाँ आजू खड़ी होती है और वो दोनों शॉक हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद वो तीनों लिविंग रूम में बैठते हैं तो दोहान कहता है कि जिहान जब तुम घर आए तो चुपचाप से क्यों आए, तुम्हें आवाज़ करके आना चाहिए था ना। तो जिहान कहता है अच्छा तो ये मेरी गलती है कि मैं अपने घर में चुपचाप आ गया। तभी आजुन कहती नहीं नहीं हम ऐसा नहीं कह रहे हैं। तो जिहान कहता है ठीक है ये हमारी गलती है भाभी, हमारा फ़र्ज है आपको रिपोर्टर से बचाने का। तो दोहान कहता है तुम कब से आजुन को भाभी कहने लगे? तो जिहान कहता है अभी से, तो जब तक आप यहाँ हैं तो समझिए आप अपने घर में हैं। और वहाँ से जाने लगता है। तभी वो कहता है आजुन तुम्हारा रूम, क्या तुम दोनों एक ही रूम शेयर करने वाले हो क्या?
बाद में आजुंग दोहान के रूम में सो जाती है और दोहान अपनी पिलो लेके आ जाता है जिहान के रूम में। तो जिहान रेडी हो रहा होता है तो वो कहता है कि मुझे कहीं जाना है तो तुम यहाँ आराम से सो सकते हो। दूसरे दिखाते हैं कि सेजुंग और तैमिन कर रहे होते हैं आजुंग का रूम साफ। तभी उन्हें वहाँ पर कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स पेपर मिलते हैं और सेजुंग जैसे ही उन्हें खोलती है तो उसमें होता है दोहान और आजुंग का मैरिज कॉन्ट्रैक्ट, जिसे देखकर वो शॉक हो जाती है। वहीं दूसरी ओर आजुंग बिल्कुल रेडी शेडी होकर नीचे आती है तो जिहान वहाँ पर ब्रेकफास्ट बना रहा होता है और फिर वो कहता है कि भाभी लीजिए नाश्ता करिए, और फिर सारे काम खुद करता है और आजुंग को आराम करने के लिए कहता है। थोड़ी देर बाद जब आजुंग सफाई कर रही होती है तो उसे डस्टबिन में मिलते हैं बहुत सारे पेपर क्रेन्स और उन्हें देखकर वो एकदम से शॉक हो जाती है और सीधा आ जाती है उनको लेके जिहान के पास और कहती है कि ये पूरे 1000 क्रेन्स हैं ना, ये तो तभी करते हैं जब आपको अपनी कोई विश पूरी करवानी हो। तुम्हारी विश मुझसे रिलेटेड है ना, तुमने उस दिन जो कुछ भी कहा था वो सब तुमने झूठ कहा था ना, तुमने यही विश मांगी है ना कि मैं और दोहान दूर हो जाएं। तभी जिहान कहता है नहीं, मैंने इसका उल्टा मांगा है, मैंने मांगा है कि मैं तुमसे दूर चले जाऊं। मैंने उस दिन जो कुछ भी कहा था वो सब कुछ अपने दिल से कहा था। तुम्हें अपनी भाभी मानने के बाद मैं बिल्कुल शांति से हूँ और मेरा दिल काफ़ी शांत है। आजुंग कहती है कि जब तुमने मुझे कहा कि तुम मुझे अपनाने के लिए तैयार हो तो मुझे ऐसा क्यों लगा कि तुम मुझे दूर भेज रहे हो। तभी जिहान कहता है चाहे जो कुछ भी हो, ये मैटर करता है कि ये मेरा रूम है और मैं चाहूँगा कि आप अपनी जगह में रहें, ऐसी किसी के रूम में आना जाना अच्छी बात नहीं है और इसका डस्टबिन चेक करना वो तो और गलत बात है, ये लाइन क्रॉस करना है। दूसरी ओर दोहान आ जाता है अपने स्टूडियो में और वहाँ की सीसीटीवी फुटेज चेक करता है तो देखता है कि उसका एक्स आजुंग से मिला और फिर वो आजुंग से इस बारे में पूछता है और सीधा आ जाता है अपने एक्स से मिलने के लिए और उसे कहता है कि मैंने सुना कि तुम आजुंग से मिले, तो वो कहता है हाँ मैं बाय चांस मिल गया था। तभी दोहान कहता है कि आजकल मेरे साथ बहुत सी चीज़ें बाय चांस हो रही है, जैसे कि आजकल कोई चुपचाप से मेरी फ़ोटो खींच कर मुझे भेज रहा है बाय चांस, मेरे स्टूडियो में शॉर्ट सर्किट हो रहा है बाय चांस, और मेरे एक्स का मेरी फियांसे से मिलना बाय चांस। आखिर ये सब क्या है? जिस दिन तुमने मुझे कहा था कि तुम मुझे दुख पहुंचाओगे, क्या इसका मतलब यह है कि तुम मुझे ब्लैकमेल करोगे? मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम्हें आजुंग से उलझने की कोई ज़रूरत नहीं है। कहता है तुम्हें तो काफ़ी गुस्सा आ रहा है, मुझे तो ऐसे लग रहा था कि तुम सच में ही उस लड़की को पसंद करते हो, इस टाइम तुम अपनी लाइन क्रॉस कर रहे हो, क्या तुम्हें थोड़ा सा भी मेरे लिए गिल्टी फील नहीं होता है? तभी दोहान कहता है कि मुझे आज तक गिल्टी फील होता था, बट जो तुमने कुछ अब किया है उससे मुझे बिल्कुल भी गिल्टी फील नहीं हो रहा है, तो तुम अब सब कुछ छोड़ दो और मेरी लाइफ में टांग अड़ाना भी बंद कर दो। और फिर वो वहाँ से चला जाता है और दोहान को जाते हुए उसकी फ़ोटो ले रहा होता है रिपोर्टर एक जून, और वो सारी फ़ोटोज़ लेके आ जाता है सियोंगा के पास। तो सियोंगा कहती है कि मैंने तुम्हें दोहान, आजुंग और जिहान के बारे में पता करने को कहा था, ये तुम मुझे किस अजनबी आदमी की फ़ोटो खींच के दे रहे हो। रिपोर्टर एक जुन कहता है कि मुझे लगता है इस आदमी का कुछ रिलेशन ना आजुंग से भी है। तभी सियोंगा कहती है जब तुम्हें कुछ पता चल जाए तभी तुम मुझे कांटेक्ट करना। तभी एक जुन कहता है कि इन सब के बाद आखिर होगा क्या, तुम्हें तो इससे काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है और मेरा क्या। तभी सियोंगा कहती है ठीक से बताओ आखिर तुम्हें चाहिए क्या। तभी एक जुन कहता है कि तुम्हारी मम्मी का केस, मैं चाहता हूँ कि मेरा नाम साफ हो जाए। तभी सियोंगा कहती है कि मैं तुम्हारे साथ बैठ के यहाँ बात कर रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं तुम्हारे साथी हूँ। भले ही मेरी मम्मी ने अपने अफेयर के चक्कर में हम लोगों को छोड़ दिया था, बट फिर भी है तो वो मेरी मम्मी ही ना, और उनका एक्सीडेंट तुम्हारी वजह से हुआ था। तभी एक जुन कहता है तभी तो मैं अपना नाम क्लियर करना चाहता हूँ, क्या तुम ये नहीं जानना चाहती कि क्या सच सामने आएगा जब मेरा नाम साफ हो जाएगा। नेक्स्ट दिखाते हैं कि आजुंग आ रही होती है अपने दोस्तों से मिलकर। तभी वो देखती है कि बाहर सुजुंग और ताइमिन आए होते हैं और सुजुंग फटाफट से आजुंग को देख के उसे मारने लगती है और कहती है कि तुम पागल हो गई हो। तभी आजुंग उसे अंदर लाती है तो सुजुंग कहती है तुम पागल हो गई, शादी एक कॉन्ट्रैक्ट। तभी आजुंग कहती है कि मैंने पहले इसके लिए मना किया था, पर बाद में मुझे लगा कि ये काफ़ी अच्छा ऑफर है, वैसे भी ये मेरी लाइफ है तो जो कुछ भी होगा वो मैं खुद डिसाइड करूँगी। मैं इतने आगे आ गई हूँ तो लास्ट में जो कुछ होगा वो भी मैं खुद ही झेल लूँगी। तभी सोजुंग गुस्से में जाने लगती है। तभी वो उसे कहती है कि हाँ ये लाइफ तुम्हारी है मेरी नहीं, बट पूरी कोशिश करना कि तुम किसी से पकड़ी ना जाओ, खास करके मम्मी और पापा से। वो दोनों कितने खुश हैं ये सुन के कि तुम शादी कर रही हो, उन्हें कितना दुख होगा अगर उन्हें इस बारे में पता चलेगा या फिर तुम बीच में शादी तोड़ दोगी तो तुम ये 3 साल अच्छे से निपटाओ और लास्ट में चुपचाप से डाइवोर्स ले लो। तुम्हें समझ में आया मैं क्या कह रही हूँ? आखिर तुम पागल हो गई हो। और फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर दिखाते हैं रात को आजुंग बैठी होती है तो दोहान उसके पास आता है और कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हें तो सो जाना चाहिए था ना। तभी आजुंग कहती है कि तुम्ही ने कहा था मुझे ना सोने को क्योंकि तुम्हें मुझसे कुछ बात करनी थी। तभी दोहान कहता है हाँ बात तो करनी थी। तभी आजुंग कहती है तुमने ड्रिंक की है ना, कोई नहीं तुम जाके सो जाओ, हम कल को बात कर लेंगे। तभी दोहान कहता है नहीं मुझे तुमसे अभी बात करनी है। तभी जिहान भी ऑफिस से आ जाता है और वो उन दोनों को बातें करते हुए सुन लेता है। दोहान कह रहा होता है कि शायद तुम्हें मैं स्वार्थी लगूं, बट मैं आज बहुत खुश हूँ। Thank you आजुंग, तुम्हारी वजह से आज पहली बार मुझे एंशियस फील नहीं हो रहा है और मैं भी तुम्हें ऐसे ही फील करवाऊंगा। मैं एक अच्छा हस्बैंड बनूंगा और तुम्हें वो हर कुछ करने दूंगा जो तुम करना चाहती हो। मैं तुम्हें हर मुसीबत से बचाऊंगा। और ये सुनकर जिहान को थोड़ा अजीब महसूस होता है और वो वहीं बाहर बैठ जाता है।
तभी थोड़ी देर बाद दोहान अंदर चला जाता है और आजुंग अकेले ही बाहर बैठी होती है और कुछ सोच रही होती है। वहाँ जिहान आता है और आजुंग को कहता है कंफ्यूज मत हो, अपने फैसले पर विश्वास करो, मुझे लगता है कि तुमने सही फैसला लिया है आजुंग। तभी आजुंग कहती है क्या तुमने सोच लिया है मुझे भाभी ना बुलाने का? तभी जिहान कहता है कि मैं तुम्हें भाभी बुलाऊं या ना बुलाऊं, ये फैक्ट तो है ही ना कि तुम मेरी भाभी बनने वाली हो। तभी आजुंग कहती है मैं तुमसे लास्ट टाइम एक सवाल पूछना चाहती हूँ जिहान, क्या तुम खुश हो कि मैं और दोहान शादी कर रहे हैं? तो जिहान कहता है हाँ। और तभी आजुंग उदास हो जाती है। फिर दिखाते हैं नेक्स्ट डे आजुंग आई होती है दोहान के साथ वेडिंग ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए और वो उसे ड्रेस पहन पहन के दिखा रही होती है। फिर जब वो एक ड्रेस पहन के आती है तो देखती है कि बाहर दोहान नहीं है। तभी वहाँ अचानक से जिहान आ जाता है और आजुंग का हाथ पकड़ के कहता है कि चलो मेरे साथ, और उसे लेके वहाँ से बाहर आ जाता है। और यही हो जाता है हमारा एपिसोड नंबर 7 फिनिश।